हाय फ्रेंड्स, मैं rajendra कुमार और आप देख रहे हैं doneeasyclasses। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे डेल्टा टू Star conversion. ठीक है, डेल्टा टू Star conversion कैसे किया जाता है वो देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग देखे थे Star टू डेल्टा, यदि आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं डेल्टा टू Star कैसे conversion कैसे किया जाता है। बहुत ही सिंपल है, इजी है, आसान है। ठीक है, देखिए ये हम लोग एक डेल्टा बनाया हुआ है। ठीक है, इसमें एक्स, वाई और जेड तीन पॉइंट है। टर्मिनल एक्स वाई में रेसिस्टेंस आर एक्स है, एक्स वाई है, और टर्मिनल वाई जेड में रेसिस्टेंस वाई जेड है। ठीक है, फिर इधर है रेसिस्टेंस जेड एक्स। ठीक ना, तो तीन रेसिस्टेंस को हम लोग Star सॉरी डेल्टा कनेक्शन में कनेक्ट किए हुए हैं। इसको जब Star कनेक्शन में कनेक्ट करेंगे तो ये हम लोग का पिक्चर इस तरीके से बन जाएगा। एक्स का पॉइंट, मिडिल पॉइंट और वाई का पॉइंट और जेड का पॉइंट, तीनों पॉइंट को आपस में मिला देंगे और इस तरीके से रेसिस्टेंस को कनेक्ट कर देंगे, तो ये हम लोग का Star कनेक्शन का बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें Star कनेक्शन में हम लोग आर एक्स हो जाएगा, आर वाई हो जाएगा और ये आर जेड हो जाएगा। तीन रेसिस्टेंस हुआ। ठीक ना, तो इसको आर एक्स, आर वाई और आर जेड निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, आइए देखते हैं हम लोग आर एक्स कैसे फाइंड किया जाता है। बहुत ही आसान है। आर एक्स फाइंड करने के लिए R X Y Z X को मल्टीप्लाई करते हैं और R X Y, Y Z और जेड एक्स को तीनों को जोड़ देते हैं। ठीक है, देखिए कैसे है। आर एक्स फाइंड करने के लिए बहुत ही सिंपल है, इजी है। इसके दोनों छोर का रेसिस्टेंस दोनों साइड, फिर इसका फेस करके देखेंगे, इसमें तो दोनों साइड रेसिस्टेंस एक साइड आर एक्स वाई और एक साइड है जेड एक्स। ठीक ना, तो इन दोनों रेसिस्टेंस को हम लोग क्या कर देंगे, एक बार मल्टीप्लाई कर देंगे और डेल्टा कनेक्शन का तीनों रेसिस्टेंस को आपस में ऐड कर देंगे एक बार। तो क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और ओवरऑल तीनों रेसिस्टेंस को ऐड करके डिवाइड कर देंगे, तो जो रेसिस्टेंस मिलेगा वो हम लोग को आर एक्स का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से आर वाई फाइंड करना है तो यहाँ देखेंगे आर वाई के इस ओर आर एक्स वाई है और आर वाई के इस ओर वाई जेड है। तो क्या करेंगे, ये दोनों रेसिस्टेंस को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक ना, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और ओवरऑल तीनों रेसिस्टेंस को जोड़ के डिवाइड कर देंगे। तो देखिए R Y equal to R X Y और आर वाई जेड, ठीक ना, दोनों का मल्टीप्लाई और तीनों रेसिस्टेंस का ऐड करके डिवाइड कर देंगे तो हम लोग को आर वाई का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से है हम लोग आर जेड फाइंड करना है तो आर जेड कहाँ पे है, यहाँ पे है आर जेड। तो आर जेड के देखिए इधर, इधर R Y, R Z X है और इधर आर वाई जेड है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, ठीक है। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और ओवरऑल तीनों रेसिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे। तो देखिए R Z equal to R Y Z और आर जेड एक्स, और इधर से तीनों रेसिस्टेंस को ऐड करके हम लोग क्या कर देना, डिवाइड कर देना। तो इस तरीके से डेल्टा टू स्टार conversion किया जाता है, जो कि बहुत ही ईजी है, आसान है, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग डेल्टा टू स्टार conversion करने के लिए एक एग्जाम्पल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक डेल्टा कनेक्शन है जिसमें तीन टर्म पॉइंट है, एक्स वाई और जेड, और इसका रेसिस्टेंस आर एक्स वाई का वैल्यू है पाँच ओम, आर वाई जेड का वैल्यू पाँच ओम और आर जेड एक्स का वैल्यू है पाँच ओम, यानी कि तीनों का रेसिस्टेंस का वैल्यू इक्वल लिए हैं हम लोग पाँच ओम के, ठीक है। तो आर एक्स का वैल्यू निकालना है हम लोग को। तो आर एक्स का वैल्यू निकालने के लिए क्या करते हैं, अभी हम लोग बोले कि आर एक्स निकालने के लिए इसके दोनों छोर में देखेंगे, इस ओर और जस्ट इस ओर। तो इधर आर एक्स वाई है और इधर आर जेड एक्स है, तो दोनों को क्या करेंगे, आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और ओवरऑल तीनों से हम लोग क्या करेंगे, ऐड करके डिवाइड कर देंगे। तो ठीक है, देखिए आर एक्स वाई का वैल्यू कितना है पाँच और इसका वैल्यू कितना है पाँच, ठीक ना, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए और ओवरऑल वैल्यू कितना आ रहा है हम लोग के पास में, पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच, ठीक है। तो इसको हम लोग जब मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा हम लोग के पास में पच्चीस और नीचे में आएगा पंद्रह, ठीक ना। तो इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच पच्चीस, यानी कि फाइव अपन थ्री, ठीक है। तो इतना हम लोग का रेसिस्टेंस आ गया फाइव अपन थ्री, ठीक ना, ओम। इसको पॉइंट में डिवाइड करेंगे तो थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, उसके बाद में हाथ में बचा कितना दो, तो पॉइंट तीन छः अठारह, फिर दो तीन छः अठारह, यानी कि one point six six ohm मिलेगा हमको, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग फाइंड करेंगे आर वाई के वैल्यू। तो आर वाई के वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, इसका इस छोर पे कितना है आर एक्स वाई और इधर कितना है आर वाई जेड, दोनों को क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए फार्मूला लिख दिए हैं R X Y R Y Z और तीनों का सम, ठीक है। तो ये भी वैल्यू पाँच पाँच का ही लिए हैं, तो फाइव इंटू फाइव इसमें भी हो जाएगा और नीचे में ओवरऑल तीनों को जोड़ेंगे तो अभी जोड़ के हम लोग पंद्रह लाए थे, ठीक है। तो ये हो गया, काट देते हैं पाँच का पाँच, पाँच दिया पंद्रह, तो बचा पाँच बटा तीन, तो डिवाइड करेंगे तो ये भी one point six six value ohm ही आएगा, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे है आर जेड का वैल्यू फाइंड करना है तो इसके दोनों छोर का रेसिस्टेंस देखेंगे, तो ये हो गया फाइव इंटू फाइव, यहाँ भी पाँच पाँच ओम ही लिए हैं और नीचे में पंद्रह हो जाएगा ऐड करने पे, तो काटेंगे तो पाँच का पाँच, पाँच दिया पंद्रह, यानी कि फाइव अपन थ्री, तो ये भी बचा हम लोग का कितना one point six six ohm ही है।
ठीक है। तो ये एक एग्जांपल लिए थे जिसमें रेसिस्टेंस का ऑल ऑल वैल्यू कितना सेम लिए थे। तो यहाँ से हम लोग को एक चीज़ और देखने के लिए मिलता है कि टर्मिनल रेसिस्टेंस जब डेल्टा कनेक्शन में रहता है तो ब्रांच का रेसिस्टेंस कितना पाँच ओम है। वही रेसिस्टेंस जब स्टार कनेक्शन में हो जाता है तो आर एक्स का वैल्यू कितना है? वन पॉइंट सिक्स सिक्स हो जाता है। यानी कि कहने का मतलब है कि रेसिस्टेंस को सेम रेसिस्टेंस को जब डेल्टा में कनेक्ट करते हैं तो रेसिस्टेंस का वैल्यू ज़्यादा रहता है, उसी को जब स्टार कनेक्शन में कनेक्ट करते हैं तो रेसिस्टेंस का वैल्यू क्या हो जाता है, डिक्रीज कर जाता है, ठीक है। तो ये एक इसका बेनिफिट है, एग्जाम्पल बेनिफिट है, ठीक ना, कि स्टार कनेक्शन को डेल्टा में चेंज करेंगे तो बढ़ जाएगा रेसिस्टेंस और डेल्टा से स्टार में करेंगे तो रेसिस्टेंस का वैल्यू कम हो जाता है, ठीक है।